Serial Anupama में चल रहा है हाई वोल्टेज drama. आप सभी देख रहे हैं कि वनराज घर वापस आ गया है, लेकिन यहाँ वनराज के आने के बाद एक नया drama शुरू हो गया है। अब ये तो आप सभी जानते हैं कि वनराज जहाँ जहाँ काव्या वहाँ वहाँ। ऐसे में काव्या भला कैसे बर्दाश्त कर पाती और कैसे रह पाती वनराज के बिना। काव्या यहाँ वनराज के घर आती है और उसी समय आई रहती है यहाँ किंजल की माँ राखी। और यहाँ पर राखी दरअसल वनराज से मिलने आई थी, उसका एक्सीडेंट हुआ, ये बात सुनी और इसीलिए वो यहाँ पे आई थी। लेकिन यहाँ वो वनराज का हाल नहीं पूछ रही थी, बल्कि यहाँ उसे ताने देने आई थी। और इसी समय यहाँ जब काव्या पहुँचती है तो राखी और काव्या में बहस हो जाती है। कहा दस ही मिनट पहले राखी और बा में झगड़ा हो रहा था और काव्या के आते इन दोनों में बहस हो गई। यहाँ काव्या कहती है कि अगर इन्होंने यानी राखी ने मुझे उकसाया नहीं होता तो मैं उस दिन ना ही किंजल और पारितोष की शादी में आती और ना ही इतना बड़ा बखेड़ा होता और ना ही वनराज का एक्सीडेंट होता। यहाँ पर किंजल को बहुत बुरा लगता है कि इस तरह काव्या, जिसका कोई रिश्ता नहीं है इस घर से, वो यहाँ पर आकर उसकी माँ को इस तरह बातें बोल रही है। किंजल यहाँ पर काव्या से कहती है कि क्या आप इतनी भोली और इतनी बच्ची हैं कि आपको कोई भी भड़का देगा? ऐसे में यहाँ काव्या जवाब देती है कि मैं बच्ची तो नहीं हूँ, लेकिन तुम्हारी माँ जितनी कनिंग भी नहीं हूँ। खैर, यहाँ पर anupama दोनों को झगड़ा करने से रोकती है। काव्या यहाँ पर आकर ये जताने की कोशिश करती है कि वनराज उसका है और ऐसे में वो यहाँ कभी भी आके वनराज से मिल सकती है। आज सबसे बड़ी बात, काव्या यहाँ कहती है कि मुझे कुछ ऑफ़िस के लिए बात करनी है तो हमें अलग रूम में जाना होगा। यहाँ पर किंजल सबके सामने कहती है, अगर ऑफ़िस की बात है तो सबके सामने कीजिए। लेकिन anupama यहाँ पर किंजल को रोक देती है और कहती है कि ये दोनों पहले भी अकेले रूम में रह चुके हैं तो कोई नई बात नहीं है, इन्हें जाने दो अकेले बात करने के लिए। वनराज और काव्या अकेले कमरे में जाते हैं, वहाँ बात करते हैं। काव्या यहाँ वनराज के गले लगती है, उसके करीब आती है और उसे सॉरी बोलती है और कहती है कि वो वापस घर चले। लेकिन पहली बार वनराज यहाँ बड़े गुस्से में काव्या को जवाब देता है कि मुझे ठीक हो जाने दो, उसके बाद मैं डिसाइड करूँगा कि मुझे तुम्हारे साथ आना है या नहीं आना है। अब देखना यह है कि क्या वनराज ने मन बना लिया है काव्या को अपनी ज़िंदगी से दूर करने का। क्या होता है शो में आगे, ये सारे ट्विस्ट, सारे अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।